अब आप जानते हैं कि स्टॉक बनाने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए होगा। तो आइए सफ़ेद स्टॉक बनाना सीखते हैं। पर उससे पहले क्या आप जानते हैं कि सफ़ेद स्टॉक क्या होता है? घबराइए नहीं, मैं बताती हूँ। सफ़ेद स्टॉक सब्जियों, पोल्ट्री की हड्डियों या मछली की हड्डियों को द्रव में धीमी आंच पर उबालने से तैयार हुआ पारदर्शक और अपेक्षाकृत रंगहीन द्रव होता है। अब हमारे प्यारे शेफ आपको सब्जियों का इस्तेमाल करके सफ़ेद स्टॉक बनाना बताएँगे। गैस जलाएँ और स्टॉक पॉट को उस पर रखें। पानी, सब्जियाँ और हर्ब्स डालें। हर हर स्टॉक में अलग-अलग हर्ब्स डाले जाते हैं। स्टॉक को उबालें। द्रव्य में एक उबाल लाएँ। उसके बाद दो घंटे तक उसे धीमी आंच पर उबलने दें। कलछुल की मदद से ऊपरी सतह की ओर उठने वाले झाग को निकालकर अलग कर दें। अब एक मलमल का कपड़ा छलनी में रखें और स्टॉक को छानें। कपड़े को थोड़ा गीला कर लें और फिर स्टॉक को उसमें से छानें। अब आप स्टॉक को स्टोर कर सकते हैं या आवश्यकता अनुसार उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आगे इस्तेमाल करने के लिए स्टॉक को स्टोर करना है तो उसके ठंडा होने का इंतज़ार करें और ठंडा होने के बाद उसे आवश्यकता अनुसार रेफ्रिजरेटर या डीप फ्रीजर में रखें।